नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज की सबसे बड़ी खबर, 8 दिसंबर जब गुजरात चुनावों के नतीजे आने वाले हैं, पहली दिसंबर और 5 दिसंबर को वोट्स डाले जाएंगे। क्या गुजरात मॉडल बना रहेगा? और आज हम गुजरात की चर्चा इंडिया की बात में तीन मायनों में करने वाले हैं, क्योंकि गुजरात की राजनीति की चर्चा बगैर मोरबी हादसे के नहीं हो सकती। और मोरबी हादसे के तीन पहलू सामने उभर कर आए हैं। सबसे पहले, क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए चुनावी सभा और राजनीति लोगों के दर्द से ऊपर है? नंबर एक। नंबर दो, पूरे मोरबी हादसे में भाजपा के प्रचार तंत्र और मीडिया ने जो शर्मनाक रवैये का परिचय दिया है ना, वो अप्रत्याशित है। और नंबर तीन, क्या मोरबी हादसे का असर गुजरात चुनावों और उसके बाद राष्ट्रीय राजनीति पर पड़ेगा? इसकी चर्चा होगी। मगर दोस्तों, सबसे पहले हम प्रधानमंत्री के रवैये की बात करते हैं। रविवार को यह हादसा होता है और अगले दिन सोमवार को प्रधानमंत्री मोरबी नहीं जाते। तीन तीन चुनावी सभाओं को संबोधित करते हैं, रेल को हरी झंडी देते हैं, दो दो बार कपड़े बदलते हैं, और जब मोरबी पहुंचते हैं डेढ़ दिन बाद, तब भी वहां पर एक ड्रामा चलता रहता है। यह अपने आप में कितनी शर्मनाक बात है। लोग अपने दर्द को बयां करना चाहते थे, मगर ऐसा लगता है प्रधानमंत्री उसे सुनना ही नहीं चाहते हैं। प्रधानमंत्री कहां हैं आप? आप मोरबी की जनता के दर्द के साथ हैं या किसी और गृह में हैं आप? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम उर्मिलेश जी के साथ।
अभिसार, भारत के मौजूदा प्रधानमंत्री मोदी जी, ऐसा लगता है मुझे कई, केवल मोरबी ही नहीं, मैंने पहले भी देखा है, आपने भी देखा होगा कि जितनी इस तरह की त्रासदी होती हैं, जितनी घटनाएं होती हैं, ऐसा लगता है कि वो दुख दर्द जो जनता का है उसकी वेदना से, लोगों की संवेदना से बिल्कुल मुक्त रहते हैं। शायद ही कहीं वो जाते हैं, और जाते भी हैं तो एक रिचुअल की तरह।
क्या है इस खबर का पंच? भाषा बताएं।
देखिए अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि इस घटना में जिस तरह से मोदी जी का जो पूरी प्रतिक्रिया रही, उससे ये एक बार फिर साबित हुआ कि वह प्रचार के राजा हैं। प्रचार में कहीं भी कोई चूक नहीं आनी चाहिए, इसकी 100% वो गारंटी करते हैं और जनता के इतने बड़े दुख पर बहुत निर्मम रवैया अख्तियार करते हैं। शायद यही वजह है कि 2016 में जब कोलकाता में पुल टूटा था और चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने जिस तरह से अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हुए Mamata Banerjee पे हमला बोला था, एक्ट ऑफ गॉड बताया था, शायद यही वजह है कि इस समय मोरबी के समय उनके इस वीडियो को लोगों ने बहुत देखा। यह बहुत शर्मनाक घटना है।
अभिसार, क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा बहुत ही सीधा और सरल पंच है। प्रधानमंत्री Narendra Modi राजा हैं। वो शायद ये भूल गए हैं कि ये देश एक लोकतंत्र है। ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री हकीकत से कोसों दूर हैं, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी त्रासदी है। और जब एक लोकतांत्रिक देश का राजा, क्षमा कीजिएगा, राजा नहीं प्रधानमंत्री, जब प्रधानमंत्री इस तरह की हरकतें करने लगता है तब लोकतंत्र जो है वो बेमानी हो जाता है और ये हमें समझना होगा। तो चलिए हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, लता मंगेशकर को गाना क्या था, जो हमने दास्तां अपनी सुनाई आप क्यों रोए।
आपकी ओर
क्यों रोए?
मतलब क्यों रोए प्रधानमंत्री जी आप मोरबी आके? मोरबी आने से पहले दो बार रो दिया है। एक बार केवड़िया में उन्होंने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के सामने आंसू बहाए, फिर बनासकांठा में पहुंचकर उन्होंने आंसू बहाए। अगर आपके इतने दिल में दर्द था तो 48 घंटे बाद आपने राजकीय शोक की घोषणा की ताकि आप तमाम अपनी चुनावी सभा कर दें। देश की जनता को आप क्या समझते हैं आप साहब, क्या समझते हैं आप देश की जनता को? मजाक बना के रख दिया इन्होंने।
देखिए, जैसा हमने पहले कहा कि प्रधानमंत्री जी जन वेदना, जन संवेदना से बिल्कुल बेखबर, बेअसर रहने वाले नेता हैं। बहुत ही निर्मम ढंग से वो वो चीज़ों को देखते हैं और उसी तरह के फैसले करते हैं। आ, मैं समझता हूँ कि मोरबी के मामले में अगर आप देखें तो इस घटना के, जैसा आपने स्वयं ब्यौरा दिया कि संडे को घटना होती है, मंडे को लोकार्पण, शिलान्यास, तरह तरह के कार्यक्रमों का वो निष्पादन करते हैं और फिर वो जब पहुंचते हैं अगले दिन तो अस्पताल में जो व्यवस्था देखने को मिलती है और टेलीविज़न चैनल उनके एंकर चाहे जो
हम्म अस्पताल का रंग रोगन,
या मैं
सड़क बनना, सड़क को बनाना।
सड़क को फिर से बनाना, ये क्या मजाक था साहब?
तो अ, मैं वही कह रहा हूं कि देखिए, एक कई बार व्यवस्था के अपने कॉन्ट्रडिक्शन भी उजागर हो जाते हैं।
हम्म
जो एंकर रोज भजन करते हैं, कीर्तन करते हैं आ, सरकार का, प्रधानमंत्री जी का, उन्हीं के चैनलों के रिपोर्टर कुछ एक चैनलों के जब घटनास्थल पर यह सब देखते हैं तो वो रह नहीं पाते और वो बोल देते हैं कि ये रंग रोगन क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
और जनता के सामने ये खबर चली जाती है पहली बार उन्हीं चैनलों से जो हमेशा भजन करते हैं कि भाई प्रधानमंत्री जी को आना है तो रोगियों को, घायलों को, बेहालों को, जो वहाँ के लोग जो मारे गए हैं उनके शव पड़े हुए हैं अस्पताल, इससे बिल्कुल बेखर बेखबर एडमिनिस्ट्रेशन जो है अस्पताल को सजाने में लगा हुआ है।
ठीक है, ठीक है, हम्म हम्म
मुझे लगता है कि ये दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता, कहीं नहीं।
ऐसा नजारा कभी नहीं देखा गया। और जानते भाषा सबसे जले पर नमक क्या होता है कि चलिए पहले दिन आप गुजरात में तीन तीन सभाएं कर दिया आपने, अगले दिन आप राजस्थान गए, वहां पर आपने Ashok Gehlot और शिवराज सिंह चौहान के साथ एक और धाम का उद्घाटन किया, क्योंकि आप जानते थे कि एक साल बाद राजस्थान में चुनाव है।
जी,
मगर मैं ये समझ नहीं पाता हूं भारतीय जनता पार्टी में ये कैसी भूख है राजनीति की कि आप जो है तब भी मोरबी की जनता के पास जाने को राजी नहीं थे।
क्योंकि देखिए, हाँ, और मुझे लगता है कि वो इंतजार कर रहे थे कि सारा मेकअप हो जाए। देखिए, ये सरकार 2014 से लेकर अब तक प्रधानमंत्री Narendra Modi ने साबित किया है कि लाइट, कैमरा और एक्शन की सरकार है। पूरी की पूरी एक्टिंग चलती है, कोई उनके सामने नहीं आता। दो दो फ्रेम हमने देखे, यहां पर भी मोरबी घटना होने के बाद भी जब वो जा रहे हैं, सामने से कोई आ रहा है तो उसे साइड में हटा रहे हैं।
हम्म
ये सब चीजें अब जनता के सामने आ रही हैं। और एक और बहुत अहम बात कि आप जिन लोगों से मिल रहे हैं वो सारा का सारा प्लान्ड है, सारा का सारा ड्रामा ऐसा है कि जिसमें सबको पता है कि आप बिस्तर बदल रहे हैं, आपको पता है कि आप रंगाई पुताई कर रहे हैं, वाटर कूलर ऐसा लगा रहे हैं जिसको बिजली कनेक्शन तक नहीं दे पा रहे, पानी का कनेक्शन तक नहीं है।
हम्म
मुझे लगता है कि ये सिर्फ मजाक और हंसी मजाक की बात नहीं, दरअसल जो लोग मारे गए उनका अपमान है, गुजरातियों का अपमान किया है इस पूरे पूरे प्रोसेस ने।
हम्म नहीं, मगर क्या जनता, भाषा भाषा मैं कुछ और कह रहा हूं, क्या जनता उसे इस तरह से देख रही है? एक और गाना मुझे याद आता है, वो वो एक गुजराती पृष्ठभूमि का ही गाना है कि मैं चाहे ये करूं, मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। क्या जनता पर इसका कोई असर पड़ रहा है?
लेकिन देखिए लेकिन देखिए मुझे लगता है कि यहां जो लोग मारे गए, यहां जो मारे गए वे सब गुजरात के रहने वाले हैं, उनके अपने गुजरात के। और ये जो दुख दर्द है, लोगों ने देखा कि किस तरह से वहां के स्थानीय नागरिक, कौन बचाने आया उन लोगों को।
हम्म
सरकार तो मेकओवर में लगी थी, अपनी कंपनी को बचाने में लगी थी, बताने में लगी थी कि लोग दोषी हैं। यहाँ पे जो लोग बोल रहे हैं, जो लोग इतना वायरल वीडियोस हो रहे हैं अभिसार, वो सिर्फ ऐसे ही नहीं हो रहे हैं, लोग समझ रहे हैं, देख रहे हैं।
हम्म
और मुझे अभी भी ये नहीं लगता कि लोग इतने अज्ञान हो जाएंगे कि मौतों के ऊपर जो राजनीति हो रही है, मौत, मौतों के ऊपर जो मेकओवर और कैमरा लाइट एक्शन चला रहे हैं प्रधानमंत्री जी, उससे उनको, उनका जो खुलासा है, पर्दाफाश नहीं हो रहा होगा।
ठीक है। मैं मैं अपने दर्शकों को एक बात बताना चाहता हूं जिसका जिक्र भी किया गया था। आपको याद होगा जब पश्चिम Bengal में छह साल पहले पुल हादसा हुआ था, तब प्रधानमंत्री ने जिस अंदाज में उस वक्त जिक्र किया था, act of God, act of fraud, ये बर्बाद कर देगी पश्चिम Bengal को, जो पूरा अंदाजे बयां था। अब कल्पना कीजिए विपक्ष के किसी नेता ने इस अंदाज में बयान नहीं दिया, तो ये पूरा जो एक एक तरह से दिखाई दे रहा है कि जनता के सामने ये पूरा एक मॉडल है, एक पूरी सोच है जो प्रधानमंत्री के यहां पर दिखाई देती है।
अभिसार, मैं एक बात कहना चाहूँगा, बहुत जो मुझे महत्वपूर्ण लगती है कि आ, किसी राजनेता के बारे में, किसी सरकार के बारे में जनता या समाज के अंदर जो धारणाएं बनती हैं वो धारणाएं दो पहलुओं पर आधारित होती हैं, एक तो स्मृतियों पर और दूसरा सोच पर, समझदारी पर।
हम्म हम्म हम्म
एक यंग रिपोर्टर के तौर पे मैं मुझे याद है कि मैं बहुत पहले 86 87 में संभवतः बहुत बड़ा भूकंप आया था बिहार के भागलपुर मुंगेर एरिया में, मैं गया था उस एरिया में और मैंने वो वहाँ देखा कि भारत के संभवतः तत्कालीन प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, और राजीव गांधी आए और उन दिनों एक रिपोर्टर के तौर पे मैंने वहाँ पर एक छोटा सा एयरपोर्ट था, वहाँ जाने के बजाय मैं सीधे अस्पताल चला गया।
जी।
मेरे किसी सोर्स ने बताया कि प्रधानमंत्री सीधे यहीं आएंगे एयरपोर्ट से। मुझे लगा कि वहाँ पर सारे पत्रकार होंगे, हम कुछ नहीं पाएंगे, हम अगर अकेले यहाँ रहें तो शायद हमें अच्छी खबर मिलेगी। और मैंने देखा, मैं राजीव गांधी जी का यहाँ पर उनकी प्रशंसा के लिए बात नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैंने अपनी आंखों से जो देखा कि राजीव गांधी अपनी धर्मपत्नी सोनिया गांधी के साथ आए, वो सोनिया गांधी भी थी वहाँ मौजूद, और जिस तरह वो अस्पताल में बिहार के रोगियों से मिल रहे थे, घायलों से मिल रहे थे, बेहाल लोगों से मिल रहे थे, और अस्पताल का कोई रंग रोगन नहीं किया गया था, बिल्कुल अस्पताल वैसे था जैसे पहले।
हम्म हम्म
बल्कि मैं बहुत परेशान था कि प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं और यहाँ पर कोई चेंज नहीं किया गया है, यहाँ पर ठीक ठाक नहीं चीज़ें की गई हैं, जो जैसा था वैसे ही था।
हम्म हम्म
और सचमुच वो इतने, वो कोई बड़े राजनेता नहीं थे, उनके अंदर मैं मानता हूँ कि वो नेहरू की तरह या दूसरे और नेताओं की तरह बहुत प्रौढ़ राजनीतिक व्यक्ति नहीं थे।
हम्म
ऑल ऑफ सडन राजनीति में आना उनको पड़ा था, लेकिन एक व्यक्ति के रूप में जो उनकी संवेदना थी लोगों के साथ जुड़ने की, वो अजीब थी।
ठीक है, ठीक है, हम्म
और उनका कुर्ता,
और देखिए,
यानी कि यानी कि आप लोग जो कह रहे हैं,
और और सुनिए, उनका
नहीं नहीं
ठीक है
कुर्ता जो है धूल से भर गया था।
उर्मिलेश जी,
ठीक है ठीक है
और भी कई प्रधानमंत्रियों को मैंने देखा है अपने अपने रिपोर्टिंग के दरमियान, ऐसा कभी नहीं देखा गया,
ठीक है,
लेकिन उर्मिलेश जी ये तो कल्पना भी नहीं की जा सकती। आज तक
हम्म
नहीं की जा सकती है, कभी नहीं की जा सकती है।
हमने कभी कल्पना नहीं की कि वहां पर जहां पे मौतें हुई हैं, जहां पे लाशें पड़ी हैं, वहां पर हाँ।
तो ये ये स्मृतियां, हम इसमें मीडिया का काम क्या है, विचार लेखकों का काम है, बुद्धिजीवियों का काम क्या है कि ये बताएं कि देश के प्रधानमंत्रियों को, मंत्रियों को या प्रशासकों को कैसा होना
ठीक है, और और इसी
कैसा
चाहिए।
से जुड़ा है हमारा दूसरा विषय जिसका जिक्र अभी अभी उर्मिलेश जी ने किया, क्योंकि मोरबी हादसा होता है तो सबसे शर्मनाक किरदार भाजपा का IT cell और मीडिया निभाता है।
होना चाहिए।
भाजपा IT cell पहले तो उसे साजिश बताता है कि देखो किस तरह से जनता पुल को हिला रही है। अरे भाई, उसे कहते ही हैं मोरबी नो झूलतो पुल, साजिश बता दिया, आम आदमी पार्टी जिम्मेदार है। और फिर मीडिया, तिहाड़ जेल में पत्रकारिता के नाम का रोशन करने वाला एक पत्रकार कहता है कि जो मारे गए हैं दोष उनका है। शर्म नहीं आती तुम्हें? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत इस बार हम भाषा से करेंगे।
देखिए अभिसार, मेरा मानना है कि इतनी ज्यादा बेशर्मी के साथ जिस तरह से मीडिया ने घटना हुई उसके बाद आरोप दोषियों पर, मतलब दोषियों की जगह सीधे सीधे जनता पे डालने की कोशिश की, उससे एक बात साफ हो गई कि ट्रोल आर्मी हो या फिर भाजपा का जो आईटी सेल है उससे बड़ा किरदार खुद मीडिया निभा रहा है। लेकिन वहीं जब सच सामने आया, वहां पे जो लोकल रिपोर्टर्स पहुंचे थे उनका जो प्रेशर और उनके वीडियोस सोशल मीडिया में वायरल हुए, उसकी वजह से मीडिया को मजबूरन बैक ट्रैक करना पड़ा और खबरें दिखानी पड़ी, क्योंकि लोगों में बहुत बड़ा आक्रोश था। लेकिन मीडिया ने अंततः यही साबित किया कि वह मोदी, मोदी जी के पीआर एजेंसी से और ज्यादा बड़ी अपनी कोई भूमिका नहीं समझता है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि मोदी जी के सम्मान में गोदी मीडिया मैदान में मीडिया खलनायक है, उसने साबित कर दिया है। उसको जनता के दर्द से कोई लेना देना नहीं है। जनता अगर अपना दर्द भी सुनाना चाहे, वो भी मोरबी जैसी त्रासदी में, तो वो उसे नहीं सुनना चाहते। वो चाहते हैं कि ऐसी तमाम आवाजों को दबा दिया जाए, जनता को हकीकत से दूर रखा जाए। वो ये नहीं जानते कि उससे वो इस देश की जनता की सोच को कितना कुंद बना रहे हैं। उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर आपका क्या पंच है?
अभी सर, मैं समझता हूं कि मीडिया ने आ, इस पूरे पहलू को दिखाने के बजाय और इस पर चर्चा कराने के बजाय, जिस पर काफ़ी तथ्य आ चुके थे खासकर गुजराती प्रेस में, वो दूसरे इश्यूज पर बहस करा रहा है। वो सुकेश चंद्रशेखर के खत पर स्टोरी हो रही है। आम आदमी पार्टी बनाम भारतीय जनता पार्टी की डिबेट को देश की सबसे बड़ी खबर के रूप में पेश किया जा रहा है उस दिन जिस दिन जिसके एक दिन बाद इस देश की सबसे उस समय की बड़ी ट्रेजेडी, मैं समझता हूं कि एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी ट्रेजेडी पर पूरा देश जो है आ, आ, आंखें बिछाए है और इंतजार कर रहा है कि क्या दुर्घटना है, कैसे है, क्या हो रहा है। तो मैं समझता हूं कि बहुत ही शर्मनाक भूमिका देश के उस कथित मीडिया ने निभाई जिसको कि नेशनल टेलीविजन चैनल कहा जाता है।
जाहिर सी बात है, मीडिया ऐसा इसलिए कर रहा था क्योंकि प्रधानमंत्री कार्यालय के माननीय जोशी जी की तरफ से कॉल आ गया था और उसी का परिणाम यहां पर देख रहे थे। आ, मैं नहीं भूला हूं भाषा, एबीपी न्यूज की वो रिपोर्टर, वो महिला के सामने आती है, वो पहली बात तो महिला लेटी हुई है और 10-12 माइक उसके चेहरे पर है, ये अपने आप में विभत्स दिखाई देता है वो अपने आप में।
बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल बगल में। हम्म
ऊपर से जब वो महिला अपना दर्द बता रही कि मुझे प्रधानमंत्री से कोई उम्मीद नहीं है, सरकार से कोई उम्मीद नहीं है, आपने वो माइक हटा दिया।
जी।
अक्षम्य है ये।
हम्म
आप मतलब मीडिया क्या है आप आप जो वो बता रही है उसकी आप सही व्याख्या भी नहीं कर रहे हैं।
क्यों?
एक पत्रकार होने के नाते आप उस खबर पर बाउंस करते हैं कि
नहीं नहीं नहीं, देखिए अभिसार, उसमें बहुत दिलचस्प बात है, क्योंकि जब हम आप देख रहे हैं इसको तो दूसरी तरफ क्या वीडियो चल रहा है, दूसरी तरफ वीडियो चल रहा है लगातार, जितनी देर वो सवाल पूछ रही हैं कि मोदी जी उस महिला के साथ खड़े हैं, तो दरअसल वो पूरा का पूरा माइंडसेट और स्टेज सेट है, ये स्टेज सेटिंग है बेसिकली, जैसे कहते हैं ना नाटक में स्टेज सेट होता है, तो हाँ आंखों में आंसू और फिर कितना क्या दिल द्रवित हो गया, तो ये सारी चीजें
हम्म हम्म मसीहा मोदी, आंखों में आंसू, अच्छा, न्यूज़पेपर्स में भी भाषा, न्यूज़पेपर्स में भी नम आंखों से, भीगी आंखों से।
जी। तो मुझे लगता है कि ये देखिए कि ये इसका सबसे क्रूएल फॉर्म था कि आप बगल में तो मोदी जी को दिखा रहे हैं कि उस महिला के साथ खड़े हैं, और यहां पर आप बिल्कुल उनसे पूछना चाहती हैं, तकरीबन बुलवाना चाहती हैं कि मोदी जी के आने से उनको बहुत सुकून मिल गया, उनका दुख, ये चाहती थी वो बाइट। जैसे ही वो बाइट नहीं मिली, उन्होंने उस महिला का अपमान करते हुए बाइट हटा ली, क्योंकि अब मामला तो लाइव चल रहा है ना, वहां तो पीआर करना है।
हम्म
ये जो पीआर एजेंसी में मीडिया तब्दील हो गया है, Morbi की जो पूरी घटना है ये बता रही है कि आपको जिस तरह के इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, जिस तरह से सवाल जवाब आपके होते हैं, वो आपको BJP IT cell की तो जरूरत ही नहीं है आज की तारीख में अभिसार, क्योंकि ये लोग तो जो बढ़ बढ़ के काम कर रहे हैं और बता रहे हैं कि मोदी जी कितने दुखी थे।
हम्म हम्म
एक मीडिया चैनल ये नहीं बताता कि दो दो कपड़े बदले, आप किस तरह से वो सभा आप संबोधित करते हैं, आप राजस्थान जाते हैं, और तो और उसी दिन आप अपनी ट्रेनें जाते हैं, क्योंकि हमने देखा कि चुनाव अनाउंस हो गए।
हम्म हम्म
भाई सवाल है, सीधा सीधा कनेक्शन है कि जब हम बात कर रहे हैं गुजरात के चुनाव जिनका इंतजार हिमाचल के समय से है, वो चुनाव अनाउंस हो गए और अब मीडिया इन तमाम योजनाओं परियोजनाओं के ऊपर चर्चा कर रहा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। मीडिया का जो सबसे शर्मनाक किरदार उभर कर आता है, एबीपी न्यूज जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसकी पृष्ठभूमि तो अवीक सरकार, टेलीग्राफ जैसे अखबारों की है, तो वहां अगर आप ये देख रहे हैं तो इससे बड़ी त्रासदी क्या हो सकती है मीडिया को लेकर। मगर जो एक दूसरा पहलू हमने देखा जो शर्मनाक था कि एक एंकर जिसने तिहाड़ जेल में वसूली के आरोप में 21 दिन बिताए थे, वो सब कैमरे पर है, वो प्राइम टाइम में 9 बजे ये कहने की हिम्मत कहता है कहता है कि आपको बुरा लग सकता है मगर दोष तो जनता का है। BJP का IT cell शुरू से ही ये कह रहा था कि लोग झुला क्यों रहे, अरे भाई वो झूलता पुल है, झुलाएंगे। यानी कि देखिए किस तरह की फील्डिंग, और माइक छीनना तो एक बहुत छोटा सा अपराध है, हटाना एक व्यक्ति के मुंह से, आप जो मर गए हैं उन्हें तक नहीं बख्श रहे हैं।
ऋषिकेश में झुलाते हैं।
ये कितना सोचिए, कितना बेदर्द और बिल्कुल ऐसा लगता है कि किसी भी तरह की वेदना संवेदना नहीं है। जिस तरह हमारे राजनेता संवेदनहीन हो गए हैं, उसी से उससे कम मीडिया का ये हिस्सा नहीं हुआ।
हम्म
तो मुझे लगता है मीडिया इसको कहना ही बिल्कुल व्यर्थ है।
हम्म
ये सत्ता की संस्था है, दरअसल ये सत्ता की संस्थाएं हैं और इन्हें तो शर्म आनी चाहिए कि गुजरात में गुजरात में जो गुजराती अखबार हैं कुछ, खासकर गुजराती के अखबार, वो निर्भीक होकर तमाम यातना, तमाम कष्ट और तमाम जो खतरे हैं उनका जोखिम लेते हुए सच लिख रहे हैं, कम से कम चीज़ों को रिपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म
लेकिन यहाँ पर आपने हिंदी प्रेस का भी नाम लिया, खासकर अखबारों का, अखबारों में भी उसी तरह की बातें छपी हैं और भींगी आंखें, नम आंखें।
हम्म। बिल्कुल भीगी आंखें, नम पलकें,
मतलब मैं समझता हूं कि बेहद शर्मनाक है कि दिल्ली इतनी दूर बैठा मीडिया किस तरह से चीज़ों को बिल्कुल गलत ढंग से पेश कर रहा है, और वो मीडिया नहीं है, अखबार नहीं है, प्रेस नहीं है, उसका कोई कोई जवाबदेही नहीं है। तो मैं तो इन लोगों को सत्ता की संस्था कहूंगा जो सत्ता के लिए काम कर रहे हैं। They are committed cadre, committed
और
और दूसरी
cadre.
अभिसार, अभिसार एक चीज, अभिसार एक चीज मैं यहाँ जरूर Urmilesh जी में जोड़ना चाहूंगी कि देखिए इसी समय जो यंग जर्नलिस्ट हैं, जो छोटे-छोटे चैनलों में काम कर रहे हैं, अपने यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, कम से कम वो साहस दे रहे हैं कि वहां जाके दिखा रहे हैं कि ये जो कंपनी है, इस कंपनी ने कितना बड़ा फ्रॉड किया, कुछ भी नहीं किया, एक एक एविडेंस जुटा रहे हैं।
तरफ उस दूसरी तरफ एक मिनट भाषा। हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। मैं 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 भाषा बात करना चाहूंगा BJP के IT cell के बारे में। BJP का IT cell जो चलाता है वो आदमी, उसकी हिम्मत देखिए, उसने एफआईआर किया हुआ है वायर के ऊपर, वो एक अलग मुद्दा है, उसका एक पूरा फेक न्यूज का इतिहास है उस आदमी का।
जी।
ये जो BJP का IT cell है, देखिए, right from the word go त्रासदी हमारे सामने हो रही है, लोग उस पानी के अंदर दफन हैं, उसी वक्त से ये लोग एक्टिव हो गए। मतलब मेरे ख्याल से एक माफिया जिस तरह से काम नहीं करता है, ये IT cell वैसे काम करता है।
दो साल पुराना वीडियो निकाल दिया, आपने ट्वीट पे डाल दिया, सारे जर्नलिस्ट को भेज दिया।
आपने देखा है झूठे वीडियोस, झूठे वीडियोस,
हाँ, जिसको मतलब आप दो साल पुराना वीडियो डाल रहे हैं और उसमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये लोग खुद ही हैं, कौन है सैबोट, और ट्रेंड किया। मैं कह रही हूँ सबसे खतरनाक बात यह है कि इन्होंने ट्रेंड दो चीजें कराई, हैशटैग सैबोटाज और हैशटैग अर्बन नक्सल।
हम्म
आप शब्द देखिए, और उसमें लगाया कि ये गुजरात चुनाव को प्रभावित करने के लिए अर्बन नक्सल कम सैबोटाज कम मोदी के खिलाफ, क्योंकि यहां सीधा सीधा सवाल उठ रहा था कि मोदी का जो गुजरात का विकास का मॉडल है वो इस पुल में गिरा है, कुछ और नहीं, जो भ्रष्टाचार है।
अर्बन नक्सल, हम्म हाँ ठीक है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि देखिए सवाल सिर्फ मीडिया का नहीं था, दो पत्रकारों का मैंने जिक्र किया, न्यूज चैनल्स का जिक्र किया, उनका नहीं था। इनके जो पालतू फिल्म डायरेक्टर्स हैं, मसलन वो आदमी, क्या नाम है उसका, विवेक रंजन अग्निहोत्री, जिसने वो वाहियात फिल्म कश्मीर फाइल्स बनाई थी, अर्ध सत्य कश्मीर का पेश किया था, उसने उस अर्बन नक्सल के डिबेट को एक तरह से शुरू कर दिया और उसी का अनुसरण कई न्यूज चैनल्स कर रहे थे। मैं मुझे ताज्जुब है कि जिस तरह से इन्होंने पूरे प्रचार को काबू में किया हुआ है, और यही प्रचार तमाम घरों में भी गया होगा, हकीकत क्या लोगों तक पहुंची होगी?
बिल्कुल, देखिए मैं समझता हूं कि IT cell जो कर रहा करता है वो तो उसका काम है।
हम्म
मैं तो कहता हूं कि भारत में पिछले आठ सालों से अगर देखा जाए, बल्कि उसके पहले से BJP की IT cell है, तो उन्होंने पूरे समाज में नेताओं के बारे में, अतीत के स्थितियों के बारे में, प्रक्रियाओं के बारे में, आंदोलनों के बारे में, राजनीति के बारे में पूरे परसेप्शन को चेंज करने में आईटी सेल ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
हम्म ठीक है।
अर्बन सेल जैसे जो अर्बन नक्सल जैसे जो शब्द हैं, अब आप सोचिए किसी को भी अर्बन नक्सल कह देना, जो जो, जो जैसे लगता है कि कोई ये खतरनाक भूत पिशाच इस तरह के जैसे माफिया माफिया जैसे शब्द उसको इक्वल कर दिया।
हम्म। किसी को भी हम्म। हम्म।
तो लेकिन सवाल इस बात का है कि मीडिया जिसको कहते हैं, जिसको पत्रकारिता कहते हैं, जिसको पत्रकार कहते हैं, वो उसको इमिटेट कर रहा है, उसकी नकल कर रहा है, इसको आप क्या कहेंगे जिसका काम ही
हम्म। नहीं, जैसे कि भाषा ने कहा ना, आज की तारीख में आ, मीडिया के रहते हुए BJP आईटी सेल की जरूरत नहीं, हकीकत यही है।
जरूरत नहीं है। Exactly।
चलिए अब हम तीसरे मुद्दे का रुख करते हैं जो बहुत अहम मुद्दा है, क्योंकि आप जानते हैं आ, अब यह तय हो गया है कि गुजरात चुनाव और हिमाचल के जो चुनाव हैं उनके नतीजे आने वाले हैं 8 दिसंबर को। गुजरात में पहली और 5 दिसंबर को वोट्स डाले जाएंगे। बड़ा प्रश्न, मोरबी का जो यह हादसा हुआ है, क्या इसका असर गुजरात के चुनावों पर पड़ेगा और उसके बाद राष्ट्रीय राजनीति पर? क्या ये वो टर्निंग पॉइंट है? क्या है इस खबर का पंच? उर्मिलेश, आपसे शुरू करना चाहेंगे।
अभिसार, मैं समझता हूं कि मोरबी की घटना में सरकार और वहां के प्रशासन का जो रोल है, आ, उसका जो उसका जो पहलू है नेगेटिव, इसका राजनीति पर, चुनावी राजनीति पर कितना असर पड़ेगा, इसका बहुत हद तक जो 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 इसका इसके पीछे जो कारण है वो जुड़े हुए हैं इस बात से कि कैसे अपोजिशन इसको एड्रेस करता है। अपोजिशन खासकर Congress पार्टी।
ठीक है, भाषा आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
अभिसार, मुझे लगता है कि डैमेज तो हुआ है, बहुत तगड़ा नुकसान हुआ है, जिसकी भरपाई करने की कोशिश प्रधानमंत्री Narendra Modi के कंधों पर है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये जो भ्रष्ट गुजरात का मॉडल है, जिसने इतनी जानें गुजरात के निवासियों के लिए, वह ऐसा यक्ष प्रश्न है जिसका जवाब फिलहाल प्रधानमंत्री Narendra Modi की तमाम घोषणाएं उस तरह से नहीं कर सकती हैं। लोगों में एक बड़ा सवाल, बड़ा इस तरह का यक्ष प्रश्न है जो बता रहा है कि मोदी के इतने साल के शासन में कहीं से भी विकास नहीं, एक भ्रष्ट तंत्र प्रचार तंत्र पे आधारित है और निश्चित तौर पे यह भाजपा के लिए भारी पड़ने वाला है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि देखिए, गुजरात मॉडल पूरी तरह से बिखर गया, ये बात तय है। ये हम पिछले दो सालों से देख रहे हैं। हमारे सामने कोरोना की दूसरी लहर में किस तरह से ऑक्सीजन तक अहमदाबाद के बड़े बड़े अस्पताल मुहैया नहीं करा पा रहे थे, मीडिया ने लगभग उसका ब्लैकआउट किया, स्थानीय लोगों ने उसको दिखाया, ये बात अलग है। और उसी तरह से अब मोरबी ने उस पर ठप्पा लगा दिया है।
अगर गुजराती चुनाव में, गुजरात में जो चुनाव हो रहे हैं उसमें भाजपा को नुकसान पहुंचता है, यानी कि बहुमत से वो दूर रह जाती है, तो हो सकता है कि एक उल्टी गिनती शुरू हो जाए, जिसका जाहिर सी बात है हम क्लाइमैक्स 2024 में देखेंगे। तो शुरुआत जो हम करना चाहेंगे उर्मिलेश जी आपसे, मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री Narendra Modi इस देश की जनता को बखूबी समझते हैं। हमारे सामने उत्तर प्रदेश का इतिहास है, वहां पर भी देखिए दूसरी लहर में कितने लोग मारे गए थे ऑक्सीजन की कमी से, सरकार का बेरहम चेहरा भी सामने उभर कर आया था, मगर चुनाव आते आते सब ठीक, क्योंकि वो जानते हैं चुनाव आते ही हिंदू को खतरे में बता दो, हाँ बता दो कि साहब अगर हम चले गए तो मुगल आ जाएंगे, और जनता भी उसमें बह जाती है। तो प्रधानमंत्री Narendra Modi तो बहुत नस नस से वाकिफ इस देश के लिए, तो मुझे नहीं लगता कोई असर पड़ने वाला है, राष्ट्रीय राजनीति पे कोई असर पड़ेगा।
देखिए, मैं इसीलिए मैंने कहा कि ये बहुत कुछ निर्भर करता है अपोजिशन को लेकर, खासकर जो विपक्षी दल हैं और उसमें सबसे बड़ा दल गुजरात में Congress पार्टी है। ये मुकाबला वस्तुतः भारतीय जनता पार्टी और Congress के बीच है, मेरा मानना है। आम आदमी पार्टी तमाम प्रोपेगेंडा के बावजूद, तमाम हवा खड़ा करने के बावजूद कि हम बहुत आगे हैं, बहुत आगे हैं, मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है Congress बनाम BJP फिर ये चुनाव है। लेकिन एक चीज़ मैं देख रहा हूँ कि गुजराती जो जनता है, जो जो जनादेश जिसको देना है, उसके बीच में चुनावी प्रबंधन की जो स्किल है वो अभी भी भारतीय जनता पार्टी की बहुत मजबूत है।
हम्म
एक तो उनके पास सरकार है, दूसरे उनके पास मीडिया है, और Congress पार्टी कैंपेन जो अभी कर रही है, अभी तक उसके कैंपेन में कोई गर्मी, कोई गर्मजोशी, कोई बहुत ज़्यादा एक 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 ताकत के साथ जुटना।
क्या आपको लगता है Congress 2024 की तैयारी कर रही है? क्योंकि देखिए राहुल भी पूरी तरह से डिटैच्ड हैं गुजरात और हिमाचल से। क्या लग रहा है कि उनकी निगाह 2024 की तरफ है कि भैया हम उस पर तो फोकस करें?
एग्जैक्टली। देखिए, मैं बिल्कुल नहीं मानता कि गुजरात या हिमाचल जैसे विधानसभा के चुनाव, कुछ और विधानसभा चुनाव आने वाले हैं तेईस में, तो इनको नज़रअंदाज करके 2024 की कोई तैयारी कर लेगा, ये धारणा ही गलत है।
हम्म क्योंकि भाषा उससे
जो राजनीति,
क्योंकि देखिए क्योंकि देखिए हाँ,
हवा बनती है। विधानसभा विधानसभा चुनावों में अगर आप हारते जाएंगे तो उससे हवा बनती है, वो मीडिया ये हवा बनाती है, तो Congress उसे हाँ, और Congress उसे नजरअंदाज नहीं कर सकती।
और यहाँ पे और यहाँ पे 250 विधानसभा सीटें हैं। गुजरात और हिमाचल को अगर आप जोड़ लीजिए तो 2250 सीटें विधानसभा सीटें हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि अभिसार, गुजरात में जिस तरह से भाजपा का जो इंटरनल असेसमेंट है, जो आंतरिक आकलन उन्होंने किया था, उससे भी उनको ये डर था कि इस बार इस तरह से उनको बढ़त नहीं है। और इसकी सबसे बड़ी जो पेशकश थी वो यह थी कि उस समय हिमाचल के साथ ये चुनाव अनाउंस नहीं कर पाए, जबकि होना दोनों को साथ चाहिए था। यानी भाजपा को पता है कि उसकी जमीन खिसकी है और मोरबी में जो हुआ है, जिस तरह से रातों रात इसका पेंट से लेके सारा कुछ फोटो ऑप किया गया है, उसने उस गुस्से को, जिस गुस्से का डर भाजपा के पास है, उसे बढ़ाया है।
हम्म हम्म।
और साथ ही साथ यहां पर जो गुजराती अस्मिता की बात, देखिए अब आप पूरा चुनाव जिस तरह से इन्होंने शिफ्ट किया है गुजराती अस्मिता पे, जो हर बार करते हैं, लेकिन वो कॉन्फिडेंस अभी तक नहीं है। सवाल सबसे बड़ा यही है कि जो लोग हैं वो इस बार क्या मोरबी, क्योंकि एक सबसे बड़ा पर्दाफाश है गुजरात के विकास मॉडल पर, उससे पहले हमने ड्रग्स देखा है, ड्रग्स की कैपिटल है, देश के गृह मंत्री वहां जाकर यह अनाउंस करते हैं कि हमें ड्रग्स जलानी है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है,
तो यानी मुद्दे ऐसे हैं जिनको मीडिया दिखा नहीं रहा, जिस पर रिजेंटमेंट है।
मगर क्या क्या जनता उस पर रिएक्ट करेगी? मैं यहां पर आ, जिक्र करना चाहूंगा कि हमारे सामने, जैसे मैंने उत्तर प्रदेश की भी मिसाल थी, लोग वहां थे, मगर एक बहुत वक्त भी था उसके बीच में। यहां मोरबी अभी हुआ है और अब आ, एक महीने बाद या डेढ़ महीने बाद वोटिंग होने वाली है। क्या वो सब चीजें शून्य हो जाएंगी? मगर उससे भी बड़ा प्रश्न, विपक्ष की हम बात कर रहे हैं, Mamata Banerjee, जिनके पश्चिम Bengal के बारे में प्रधानमंत्री ने इतना इनसेंसिटिव बयान दिया था जब वहां पर पुल गिरा था, कल उनसे जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं मोदी जी पे कुछ नहीं बोलना चाहूंगी। <laughs> Rahul Gandhi से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं मोरबी पे कोई सियासत नहीं करना चाहूंगा। मैं ये पूछना चाहता हूं, क्या विपक्ष भिड़ने में आनाकानी कर रहा है, हिचक रहा है?
अब सर मैं <clears throat> ये जो अपोजिशन के नेता हैं, खासकर गुजरात के कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बोलूँ तो मुझे उनकी भूमिका <clears throat> बिल्कुल साफ नहीं नज़र आती है।
हम्म। हम्म।
मुझे बिल्कुल साफ कहने में ये कोई हिचक नहीं है। और जहाँ तक स्ट्रक्चर का सवाल है, पार्टी स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का, गुजरात में भारतीय जनता पार्टी भी बहुत अंदर से परेशानी में है, बहुत ज़्यादा ग्रुप उसके अंदर भी हैं, बहुत सारे ऐसे लोग जिनको टिकट नहीं मिलेगा वो रिबेल भी हो सकते हैं।
हम्म।
और Congress के अंदर भी ये समस्या है, क्योंकि उसको ये है कि जो लोग नाराज़ होंगे आम आदमी पार्टी की तरफ चले जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत सारे ऐसे, अब जैसे मान लीजिए कि पंद्रह सोलह लोग हैं जो हाल में Congress में, Congress से BJP में गए, उनको अगर आप टिकट नहीं देंगे वो कुछ और करेंगे। तो समस्याएं सबके पास हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या है कि अपोजिशन सारी समस्याओं को लेकर एकजुट एक कैंपेन नहीं कर रहा है। वो लोग कहते हैं, जैसे किसी से बात कीजिए तो कहते नहीं गांव में बड़ा कैंपेन हमारा तेज है।
हम्म। हम्म।
<laughs> अरे भाई गांव में आपका तेज है, कैंपेन तेज है, तो वो चीजें दिखनी चाहिए ना जमीन पर, वो जमीन पर नहीं दिखती हैं।
हम्म। ठीक है।
दूसरी बात जो बिल्कुल आखिर में मैं ये कहूँगा कि गुजरात के दंगों के दौरान आप याद कीजिएगा, अगर दो हज़ार दंगे के बाद लोग कहते थे कि इतने बड़े नरसंहार के बाद निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी का पतन हो जाएगा, लेकिन फिर भी जीत गई भारतीय जनता पार्टी।
हम्म।
और एक तरह का पोलराइजेशन कर दिया। इस बार मैं नहीं मानता कि कम्युनल राइट जैसी स्थिति है, ये ट्रेजेडी है, ये भयानक है और इसमें शासन की पोल खुली है।
हम्म।
जहां तक गुजरात मॉडल के गुजरात मॉडल के जहां तक पर्दाफाश का सवाल है, गुजरात में एचडीआई यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स हर मामले में गुजरात पीछे रहा है, लेकिन लोगों पर असर नहीं पड़ता क्योंकि वो मैनेजमेंट जबरदस्त उसका है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए। और वो मैनेजमेंट होता है मीडिया की तरफ से,
जी।
या
मैनेजमेंट होता है प्रचार तंत्र की तरफ से।
और वो बिल्किस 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 के जो गुनाहगार हैं वो भी इसीलिए
हाँ
या।
छोड़े गए ताकि गुजरात चुनाव को प्रभावित कर सके।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भाषा और उर्मिलेश।
जी।
इंडिया की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत, नमस्कार।